Hello friends, welcome to my channel. आज मैं बना रही हूँ गाजर का हलवा। जब भी गाजर का हलवा बनाते हैं ना तो सबको एक ही चीज़ की प्रॉब्लम होती है, वो है गाजर को घिसना। और इस ठंड में सबको गाजर घिसने में प्रॉब्लम तो होती ही है। तो आज हम इस वीडियो में बिना गाजर को घिसे हलवा बनाएंगे। और इस हलवे में मैंने ना ही मावे का यूज़ किया है, ना ही मिल्क पाउडर का यूज़ किया है। और आप इसका टेक्सचर देख सकते हो, बहुत ही परफेक्ट हलवा बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हलवा बनाने के लिए हमें दूध को गर्म करना है। तो दूध जब भी गर्म करें तो पैन में पहले थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से गर्म कर ले उसको, जिससे दूध हम उसके बाद इसमें डालकर गर्म करते हैं तो बिल्कुल भी तले में नहीं चिपकता है, दूध जलता नहीं है। तो अब इसमें मैं डाल देती हूँ एक लीटर दूध। यहाँ पे मैंने फुल फैट वाला मिल्क लिया है। और अब इस दूध को बीच-बीच में चलाते हुए हमें एक उबाल आने तक इसको गर्म करना है। और जब दूध में एक उबाल आ जाए उसके बाद गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इस दूध को हम पकने देंगे। इसको जब तक पकाना है जब तक कि ये दूध आधा ना रह जाए। बस इस दूध को पकाते हुए ध्यान रखना है कि इसको हमें हर दो मिनट में इस तरह से चलाना है और साइड्स में जो मलाई चिपक जाती है उसको भी स्क्रैप आउट कर देना है। और जब तक हम गाजर तैयार कर लेते हैं हलवे के लिए। हलवा बनाने के लिए मैंने यहाँ पे दो किलो गाजर ली है। तो गाजर आप देख सकते हो बिल्कुल लाल और लंबी लंबी गाजर ली है मैंने। इसी तरह की गाजर हलवा बनाने के लिए परफेक्ट रहती हैं। और अब इन गाजरों को हमें इस तरह से छील कर तैयार करना है। गाजर छीलने के बाद इसको दोनों साइड से थोड़ा-थोड़ा इस तरह से कट कर देना है। और इसी तरह से सभी गाजरों को हमें छील कर इस तरह से कट करके तैयार कर लेना है। अब यहाँ पे मैंने इस तरह से सभी गाजरों को छील कर तैयार कर लिया है। अब जब भी हम गाजर का हलवा बनाते हैं तो इस तरह से हम गाजरों को घिसते हैं और उसमें हमें बहुत ही प्रॉब्लम होती है क्योंकि इसमें टाइम और मेहनत दोनों लगते हैं। तो आज मैं आपको इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताती हूँ कि जिससे हमें गाजर को घिसना भी ना पड़े और हलवे का टेक्सचर भी बिल्कुल परफेक्ट आए। ये है मेरे पास एक इलेक्ट्रिक चॉपर। इसकी जगह आप मैनुअल चॉपर का भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास इलेक्ट्रिक चॉपर या मैनुअल चॉपर दोनों ना हो तो आप मिक्सचर ग्राइंडर का भी यूज़ कर सकते हो। उसमें भी गाजर के इस तरह से छोटे पीस करके डाल दे और पल्स मोड पर उसको चलाकर उस गाजर को पीस सकते हो। उसमें बिल्कुल दरदरी सी गाजर पीसकर तैयार हो जाती है। और आप देख सकते हो गाजर को मैंने बिल्कुल रफली मीडियम साइज़ के पीसेस में कट करके लिया है। इसमें मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा। और अब इसको हम चॉप कर लेंगे।
और ये लीजिए कुछ सेकंडों में ही गाजर अच्छे से चॉप हो चुकी है और आप देख सकते हो इसका टेक्सचर। मैं आपको जूम करके दिखाती हूँ इसका टेक्सचर। आप देख सकते हो पास से बिल्कुल इवन टेक्सचर आया, बिल्कुल दानेदार। और इसी तरह से बाकी बची हुई गाजर को भी हम चॉप कर लेंगे। और अब ये गाजर तैयार है हलवा बनाने के लिए। लग ही नहीं रहा ना कि हमने इनको गाजर को घिसा नहीं है। अब यहाँ पे दूध भी उबल उबल कर इस तरह से आधा हो चुका है। अब इसमें हमें ना ही मावा ऐड करना है, ना ही मिल्क पाउडर ऐड करना है। तो फिर हम इसमें वो दानेदार टेक्सचर किस तरह से लाएं, उसका सीक्रेट इंग्रेडिएंट है Citric acid. ये किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे आपको मिल जाएगा और ये इस तरह का वाइट कलर का दानेदार होता है और इसका हमें एक चुटकी लेना है और Citric acid दूध में डालकर एक बार मिक्स कर देंगे, जिससे होता क्या है, दूध का जो टेक्सचर आता है निकल कर वो बिल्कुल दानेदार आता है। जिस तरह का मावा बनकर तैयार होता है ना, बिल्कुल दानेदार, उसी तरह का दानेदार बनकर तैयार होता है। अब इसमें हम गाजर ऐड कर देंगे। गाजर डालने के बाद आपको लग रहा होगा इसमें गाजर की मात्रा बहुत ज़्यादा है, दूध कम है, लेकिन गाजर थोड़ी देर में बिल्कुल श्रिंक हो जाती हैं। एक मिनट के लिए गाजर को इस तरह से ही चलाते हुए मिक्स कर लेना है और उसके बाद हम इसको ढककर पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे, जिससे कि गाजर थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए। और पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो गाजर थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी हैं। उसके बाद हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पर ही इसको लगातार चलाते हुए पकाएंगे, जिससे इसमें जितना भी दूध है वो बिल्कुल सूख जाए जब तक हमें इसको पकाना है। अब गाजर में दूध भी बिल्कुल सूख चुका है, बस इसमें थोड़ा बहुत मॉइस्चर रहा है। इसी स्टेज पे हमें इसमें चीनी डाल देना है। तो चीनी यहाँ पे मैंने 400 ग्राम ली है, एक किलो में हमें 200 ग्राम के हिसाब से चीनी ऐड करनी है। और चीनी डालकर एक बार मिक्स कर लेते हैं। चीनी भी अपना मॉइस्चर रिलीज करती है, तो उसके बाद ये बिल्कुल पानी पानी सा हो जाता है, वापस से आप देख सकते हो। तो इसका पानी भी हमें सुखाना है, तो साथ ही इसमें हम ऐड कर देंगे फोर से फाइव टेबल स्पून घी। और घी डालने के बाद इसको लगातार इस तरह से तेज़ आंच पर चलाते हुए मिक्स करना है और इसका जो जितना भी मॉइस्चर है वो सुखा लेना है। और ये लीजिए आप देख सकते हो गाजर में ऑलमोस्ट जितना भी चीनी का पानी था वो सूख चुका है, बस थोड़ा बहुत मॉइस्चर रहा है। इसी स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे इलायची का पाउडर। यहाँ पे मैंने एक चम्मच इलायची का पाउडर लिया है क्योंकि मैंने इसको चीनी के साथ पीस कर तैयार किया हुआ है। तो आप इसमें करीब 10 से 12 इलायची के दाने पीस कर ऐड कर दें। अब इलायची भी डालकर एक बार मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे Dry fruits भी, जिससे कि इसके साथ पकते पकते वो भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। तो यहाँ पे मैंने काजू और बादाम लिए हैं चॉप करे हुए।
और साथ ही इसमें मैं थोड़े से किशमिश भी ऐड करूँगी क्योंकि मेरे बच्चों को ये बहुत पसंद है किशमिश हलवे में। तो अगर आपको ये पसंद ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो, ओनली काजू और बादाम ऐड कर दो और पिस्ता भी आप इसमें ऐड कर सकते हो। और इनको डालकर हमें अच्छे से पका लेना है। हलवे का मॉइस्चर बिल्कुल ख़त्म हो जाए जब तक हमें पकाना है। और इस हलवे का टेक्सचर भी आप देख सकते हो, बिल्कुल दानेदार आया है। लग ही नहीं रहा कि इस हलवे में हमने मावा ऐड नहीं किया, ना ही Milk पाउडर ऐड किया है। ओनली दूध से हमने इस हलवे को बनाकर तैयार किया है। और तैयार है ये हलवा, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है। इसको अच्छे से पका लिया है। अब करते हैं इसको सर्व। और कलर टेक्सचर आप देख सकते हो इतना परफेक्ट आया है ना कि जिस तरह से हमें हलवाई के बना हुआ मिलता है उसी तरह का गाजर का हलवा बनकर तैयार हुआ है। और टेस्टी इतना है कि आप अंगुलियां चाटते रह जाओगे। तो आप इस गाजर के हलवे की रेसिपी को बनाकर ज़रूर ट्राई करना। और रेसिपी आपको पसंद आए तो please do like, share, comment and subscribe to my channel.